हेलो दोस्तों, मैं हूं mohit sharma और आप देख रहे हैं artgurumohitsharma YouTube channel. तो आज की इस video में हम बनाने वाले हैं chimpanzee का फेस। तो आप देख पा रहे होंगे ये तीन chimpanzee मैंने बनाए हैं और इसकी बॉडी पार्ट मैंने बनाया था इससे वाली पहली वाली वीडियोस में। अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप ज़रूर से चेकआउट कर सकते हैं। तो आज बनाएंगे इनका फेस, किस तरह का फेस होता है और क्या-क्या चीज़ आपको करने की ज़रूरत पड़ती है इसमें। तो अगर आप एक sculpture work सीखना चाहते हैं तो video को ज़रूर से देखिए। और आज बनाने वाले हैं फेस, तो किस तरह से कंप्लीट करते हैं पूरा फेस, पूरा डिटेलिंग्स पे मैं यहाँ पे बताऊंगा आपको। और video काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, अगर आप एक बिगनर्स हैं तो video को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आप चैनल पे नए आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। अगर video अच्छी लगे तो video को लाइक और शेयर जरूर कर देना, नीचे कमेंट करके जरूर बताना आपको video कैसी लगी। तो चलिए देखते हैं आज की video और बनाते हैं sculpture work. तो आज हम इस video में देखेंगे किस तरह से हम इस sculpture को कंप्लीट करते हैं और बनाते हैं एक फेस। तो अगर आप फेस सीखना चाहते हैं किस तरह से आप फेस बना सकते हैं तो video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और video अच्छी लगे तो video को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। तो यहाँ पे हम सबसे पहले अपना जो तो सबसे पहले हम यहाँ पे जो भी हमारा मटेरियल्स है, तो मैं यहाँ पे cement से बना रहा हूँ, तो यहाँ पे cement का आप पेस्ट बना लेंगे। तो video में आप देख पा रहे होंगे किस तरह का पेस्ट आपको कम-, तैयार करना है इसमें। और सबसे पहले यहाँ पे आपको स्केलेटन का ध्यान रखना है, chimpanzee का स्केलेटन किस तरह का होता है। तो यहाँ पे मैंने आईब्रो बना ली है, आइज़ बना ली है, आई सॉकेट बना ली है यहाँ पे, जिसमें मैं आइज़ फिट करूँगा। और अब मैं नोज़ बना रहा हूँ। तो इसका माउथ बनाने के लिए भी मैंने उसका बेस स्ट्रक्चर कंप्लीट कर लिया है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आप बना सकते हैं। और आपको cement जो है बिल्कुल धीरे-धीरे लगाना है। और इसके लिए आप एक रेफरेंस पिक्चर ले सकते हैं जिसमें से देख के आप इसका जो भी फेस स्ट्रक्चर है उसको आप बना सकते हैं धीरे-धीरे। तो आपको यहाँ पे हाथ की मदद से और कन्नी की मदद से यहाँ पे cement को सबसे पहले लगा लेना है। तो इस तरीके से आप लगा लेंगे और उसका जो बेस स्ट्रक्चर है उसको आप कंप्लीट कर लेंगे धीरे-धीरे। तो यहाँ पे गीले cement में आपको वर्क नहीं करना है, थोड़ा सा उसको ड्राई होने देना है ताकि उसकी पकड़ जो है अच्छी हो जाए। उसके बाद आप यहाँ पे डिटेलिंग्स देने की कोशिश करेंगे धीरे-धीरे। तो यहाँ पे ईयर भी बना लिया मैंने, बेस एक पॉइंट लगा लिया कि यहाँ पे हमारा ईयर आएगा। तो यहाँ पे हम थोड़ी सी डिटेलिंग्स देंगे। यहाँ पे मैं ब्रश की मदद से इसको कम्प्लीटली थोड़ा सा यहाँ पे गीला कर ले रहा हूँ क्योंकि ये ज़्यादा ड्राई हो जाता है तो फिर आप इसमें वर्क नहीं कर पाएंगे। तो ब्रश की मदद से आप थोड़ा थोड़ी थोड़ी देर में इसको थोड़ा सा गीला कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आपको धीरे-धीरे इस स्ट्रक्चर को कंप्लीट करना है और थोड़ा सा पेशेंस रखना है आपने थोड़ा सा, क्योंकि इसमें काफ़ी टाइम लग सकता है आपको। अगर आप एक बिगनर्स हैं, अगर आप अभी शुरुआत कर रहे हैं तो आपको काफ़ी टाइम लग सकता है बनाने में। तो आप तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा ताकि ये बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे बन सके आपसे।
तो जब तक ये ड्राई होता है, थोड़ा थोड़ा ड्राई होने के बाद आप यहाँ पे डिटेलिंग्स करना शुरू कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आइज़ बना रहा हूँ मैं। अब देखिए आप उसकी सारी आइज़ जो भी आपकी पिक्चर्स में है, तो आइज़ के चारों ओर काफ़ी ज़्यादा रिंकल्स होते हैं इसके फेस पे। तो यहाँ पे आपको सारे रिंकल्स को यहाँ पे आपको डेवलप करना है। तो किस तरह से आप डेवलप कर सकते हैं, थोड़ा सा जब cement ड्राई हो जाता है तो उसके बाद यहाँ पे आप कटिंग करना शुरू कर सकते हैं। और आइज़ आपको इस तरीके से बनानी है। तो आइज़ में ही आपका काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा बनाने में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आप एक आप एक फेस बनाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है आइज़ उसके फेस में। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा टाइम देना है और इस तरीके से आप आइज़ बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कंप्लीट कर लिए मैंने आइज़ और आप देख सकते हैं। तो पूरी बॉडी पार्ट में इसके रिंकल्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो आपको रिंकल्स को अच्छे से यहाँ पे डेवलप करना है ताकि जो स्किन है उसकी जो ओरिजिनल लगने वाली है। तो यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं कोई पतली सी पिन या फिर आप छोटी सी कन्नी बना सकते हैं, जिससे आप इस टूल से की मदद से यहाँ पे आप रिंकल्स को डेवलप कर पाएंगे, उसकी स्किन टेक्सचर को अच्छे से दे पाएंगे। तो आप देख रहे होंगे मैं किस तरीके से यहाँ पे कंप्लीट इसको बना रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको हेयर भी इसी तरीके से बनाने हैं। तो इससे पहले वाले पार्ट में मैंने इसकी पूरी बॉडी स्ट्रक्चर बनाया था। तो बॉडी स्ट्रक्चर पे हेयर किस तरह से बनाए थे पूरा कम्प्लीटली मैंने उस video में आपको बताया है। अगर आपने video नहीं देखी है तो video जाके ज़रूर देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर video के एंड में जाके आप देख सकते हैं। तो पूरी बॉडी स्ट्रक्चर को पहले देख लीजिए और फिर फेस के स्ट्रक्चर को देखना आप किस तरह से बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ईयर बना रहा हूँ, तो ईयर के स्ट्रक्चर आप देखना, उसके जो chimpanzee का ईयर होता है वो किस तरह का होता है, तो आप यहाँ पे कम्प्लीटली उसको इस तरीके से बना सकते हैं जैसे मैं बना रहा हूँ। तो धीरे धीरे आपको जहाँ पे भी ज़रूरत है आपको वहाँ पे अपना cement लगा लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो कटिंग करते रहना है, जहाँ पे आपको ज़रूरत है वहाँ पे आपको कटिंग करनी है। तो इस तरीके से आप धीरे धीरे बना सकते हैं और बीच बीच में आप ब्रश का यूज़ कर सकते हैं ताकि आपका जो cement है वो ड्राई ना हो जाए। तो यहाँ पे वाटर का यूज़ कर सकते हैं इसमें। तो कम्प्लीटली इसको फिनिशिंग करने के बाद आप देख पाएंगे किस तरह का ये कम्प्लीटली हो जाएगा। और रिंकल्स का आपको ज़्यादा ध्यान रखना है, यहाँ पे काफ़ी रिंकल्स होते हैं इसके स्किन में, तो स्किन टेक्सचर जब तक वहाँ पे पूरा डेवलप नहीं हो जाता तो तब तक यहाँ पे ओरिजिनलिटी आ नहीं पाएगी। तो इस बात का आपको खासा ध्यान रखना है। तो अब हम माउथ का नीचे वाला पार्ट बना रहे हैं हम, तो थोड़ी सी इसमें माउथ में भी आपको देखना है किस तरह की स्माइल होती है इसकी और किस तरह का माउथ होता है, उसको पूरा कम्प्लीटली यहाँ पे आपको देखना है और उसी तरीके से आपको बनाते रहना है धीरे धीरे। तो आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिली होगी इस video को देखने के बाद। अगर आप एक cement से sculpture work बनाना चाहते हैं chimpanzee का, तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। तो आपने देखा होगा पूरी प्रोसेस हमने किस तरह से करी है इसमें, और hope आपको video काफ़ी पसंद आएगी और कुछ ना कुछ जानकारी आपको यहाँ पे देखने को ज़रूर मिली होगी। तो यहाँ पे हमारा फेस जो है पूरा कंप्लीट हो चुका है। आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने ये बॉडी स्ट्रक्चर बनाया था। जो इसकी उंगलियां हैं पूरी इसके फर्स्ट पार्ट में आप जाके देख सकते हैं, ज़रूर से देखिए उस video को भी। तो आप देख सकते हैं पूरा कंप्लीट होने के बाद ये किस तरह का लग रहा है। तो अब इसको ड्राई होने देंगे, जब तक ये सूखेगा तब तक इसको अलग रख देंगे। तो उसके बाद इसमें हम कलर करेंगे। तो कलर वाली video भी आपको जल्द ही मिल जाएगी और देखेंगे कलर होने के बाद इसमें पूरा किस तरह का ये लगता है। तो पीछे से भी देख सकते हैं आप पूरी बॉडी स्ट्रक्चर इसका कितना अच्छा आया है और इस तरीके से आप भी देख के इसको बना सकते हैं। तो अपने घर के लिए एक ज़रूर से chimpanzee बनाइए और अपने घर को सजाइए। तो डेकोरेशन में काफ़ी अच्छा लगता है, ये साइड में बैठा हुआ आप इसको बना सकते हैं। तो hope आपको video काफ़ी पसंद आई होगी, कुछ ना कुछ ज़रूर आपने सीखा होगा इस video में। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक आप बनाते रहिए और कुछ ना कुछ करते रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।